हेलो फ्रेंड्स मैं ओएश और आप देखरें जियो लोजया स्पिरें यूटूब चानल तो आज हम डिसकस करेंगे लाइमस्टोन के उपर बट शुरू करने से पहले फॉर इंफोर्मेशन यह जो वीडियो है ओन डिमांड है मिन्स कुछ कमेंट्स आये थे लाइमस्टोन के ले रहे हैं बट हमने अभी सेडिमेंट्री का कुछ भी डिसकस नहीं किया मिन्स टेक्च्चर स्टक्चर इसके प्रोसेस हम सिर्फ यह ओन डिमांड एक वीडियो ले रहे हैं लाइमस्टोन का तो आप अगर यह वीडियो देख रहे हैं आपका भी कुछ डिमांड है मिन्स आप अगर चाहते हैं आपके लिए हम वह आपका टॉपिक एक्स्प्लेयन करें तो आप कमेंट से समने बोल सकते हैं विल्ट्राइटू में एक वीडियो और टॉपिक को कैसो स्टार्ट करते हैं हमेशा कि तरह जब भी हम पेट्रग्राफी देखते हैं वह एम्तार चाहिघंचेस आरुश सर्ट्रीं embark कोई भी रोगोजिस जिसका पेट्रग्राफी देखते हैं हमेशा कि तरह हमologिक से जाते हैं मेंज हम मतलब एक sequence में जाते हैं definition, texture, structure, fit composition, classification, UGS, ठीक है इस तरह हम जाते हैं एक sequence में तो आज भी उसी sequence में हम जाएंगे हम ऐसा के तरह पहले देखते हैं definition ठीक है limestone की से हम बोल रहे हैं तो जो नहीं जीने नहीं पता जो न्यू है तो उनके के लिए एक बार मैं बोल देता हूँ limestone जो एक sedimentary rock है, ठीक है अब sedimentary हमारा होने को बाकी है तो हम obviously upcoming videos में sedimentary के उपर cover करेंगे आप अगर चैनल पर नहीं है तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे, साथी में bell icon को प्रेस कर लीजे, ताकि जब भी कोई geology related या फिर sedimentary को पर वीडियो आएगा तो आप सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन पास कीगा, तो स्टार्ट करते हैं definition से, most common sedimentary rock of non-clastic group ठीक, अब non-clastic क्या है, classic क्या है, तो वह हमने अभी discuss नहीं किया है, upcoming videos में हम discuss करेंगे, फिर भी एक short में बताता हूं, जो non-clastic हम बोल रहे हैं, वह obviously बहुत fine grain rock रहेंगे, उसका characteristic जो रहेगा, बहुत fine grain रहेगा, non-clastic rock, ओके, और यह बहुत common रहता है, sedimentary rock में, मतलब most of the region में sedimentary जहाँ आपको देखने को मिलेगा, वहाँ limestone कहीं नहीं कहीं, आपको present मिलेगा, ठीक है, तो यह बहुत common रहता है, पहला चीजा, और इसमें जो इसका composition रहता है, चीप composition जो रहता है, calcium carbonate, अब calcium carbonate means CCO3, इसमें जो इसका cheap constituent रहेगा, CCO3, अब जिसे हम बात कर रहे है, sedimentary rock है, तो obviously pre-existing rock जब weather होगा, तभी बनेगा, तो जैसे कोई भी pre-existing rock है, तो pre-existing rock जब nature में weathering, erosion या फिर transportation पे exposed होगा, means nature में जब exposed होता ही है, तो इसको पर obviously बहुत साब pre-existing rock होगा, वहाँ इग्नि documentary हो सकता है, तो जिसका जब erosion होता है, मतलब various agency के वज़ा से हो सकता है, wind, river, glacier, ठीक, इनके वज़ा से जब इसका erosion होगा, तो एक process चलता है, यहां से weather होके कुछ rock particle आएंगे, जैसे यह से weather होके rock particle साते जाएंगे, तो इसमें जो ions रहते, वो dissolved होते होते जाते हैं, ठीक है, तो जब calcium carbonate, इसमा iron रहेंगे, तो अभी उसली जाके deposit होगे कहीं न कहीं low elevated portion में, तो वह से ही deposit हो रहें, जैसे इसका composition जो आ रहा है, calcium carbonate होके, तो mineral के जो ion से ब्रेक हो जाते हैं, due to weathering, erosion, और जब यह fluid में आते हैं, जिसे water होगा, glacier होगा, यह सब agency है, उसके throw में जब आए उसका composition रहें, during deposit calcium carbonate, तभी वो limestone देगा product, तो यही है limestone, कैसे बन रहा है, इसका chip composition क्या है, वो हमने देखा, अब इसका texture देखते है, limestone का, okay, limestone का texture हो रहेगा, fossil forestic है, limestone जो rock है, उसमें आपको बहुत कहीं बहुत हद तक आपको fossil content भी देखना को मिलेगा, means limestone में आपको fossil का content देखना को मिलेगा, okay, तो limestone जो rock है, उसमें आपको fossil मिलेगा, पहला बात, उसका जो texture है, वो dense और compact रहेगा, इसका जो packing है, means जो इसका grain है, individual grain के बीच में interlocking, या फिर उसके बीच में जो closeness रहता है, तो इसका closeness रहेगा, loose रहेगा, means यह जो loosely pack रहेगा, ठीक है, औ और इसमें high porosity देखने को मिलेगा, obviously, जब loosely pack रहेगा, तो high porosity जैसे एक rock है याँपे, तो उसके grain है, grain अगर loosely pack नहीं है, means बहुत ज़्यादा, मतलब squeeze होके रहेगा, या फिर compact रहेगा, तो देखिए किस तरह वो अगर एक साथ, मतलब loosely pack नहीं है, ठीक है, अगर यह loosely pack नही मिलेगा, but in case of loosely pack, जहाँ पर हो loosely pack रहेंगे, एक दूसरे से, मतलब grain के बीच में contact नहीं रहेगा, means थोड़ा इसमें gap रहेगा, तभी हम इसे बहुत सकते है, porosity, मतलब इसमें porosity देखना को मिलेगा, due to its loose packing, okay, तो यह तो था, texture के बारे में, means यहाँ पर हम दें क्या देखा, लाइमस्टोन जो है, common sedimenty रोक है, जो भी non-clastic है, ठीके, fine grain रहेगा, non-clastic means fine grain रहेगा, cheap concentrate, इसका है calcium carbonate, again, वो fossiliferous रहेगा, उसका nature जो रहेगा, fossiliferous, compact रहेगा, hard रहेगा, dense रहेगा, उसका texture, उसका जब packing का बात करते हैं, तो loosely packing रहेगा, due to loosely packing, high porosity है, दिखाएगा, उसक composition क्या है, तो composition जो है, लाइमस्टोन का, अभी हमने देखा हुऊ cheaply, जो constituent रहेगा, calcium carbonate, तो CAO, और CO2, obviously calcium carbonate रहेगा, तो उसका हम बोल सकते हैं, CACO3O के, और कुछ cases में इसमें देखा जाता है, कि magnesium का भी impurity, अब मैंने पहले ही वोला था, cheap concentrate means, cheap, अगर, cheap concentrate means, कहीं ना कही measure mode में, अगर 95% भी अगर calcium का component है, तो बचा तो 5%, 5% और भी कुछ add रहेंगे, तो इसी तरह यहाँ पर magnesium oxide का impurity, इसमें कुछ add होता है, ठीए, बहुत time, और जब magnesium oxide का impurity, 2% exceed कर जाएगा, तो उस rock को ही हम बोलते है, magnesium limestone, अब यह rock तो हम discuss कर रहें, limestone के बारे में, क्यों के, यहाँ पर कहीं न कहीं, magnesium का impurity, magnesium oxide का impurity, जब rock में, 2% से exceed कर जाएगा, तो इसी को हम term दे रहे है, magnesium limestone, के, तो इसमें confuse होने का नहीं है, rock जो है major limestone, but due to presence of magnesium oxide, more than 2%, इसलिए हम उसको naming कर रहे है, magnesium limestone, तो इसमें कुछ, emodal magnesium का impurity भी देखने को मिलता है, और भी कुछ देखने को मिलते हैं, जैर सो हम इसे classification भी करते हैं, various various type में, अब अब अगर आप 12 के student होगर यह video देख रहे हो, तो आपको सिर्फ definition, texture, और composition and uses के उपर पुछा जाता है, ठीक है, अगर आप 12 में हो, but if you are in BSc या फिर MSc कोई भी एंट्रांस के लिए प्रिपेर कर रहे हो, तो obviously आपको classification का जरूरत है, but 12 student के लिए classification कहीं नहीं पुछते हैं, ठीक है, 12 student का मैंने शिलाबस देखा, especially मैं बात कर रहा हूँ, ओडिशा का, तो आपको classification को उपर कभी वो नहीं question नहीं पुछेंगे, ठीक है, आपको सिर्फ उसका मतलब general things पुछेंगे, जो कि आपको definition पता रहना चाहिए, texture, composition, उसका uses, that enough, ठीक है, बड़ ये 12 student के लिए है, और specially मैं बोल रहा हूँ, जब Odisha region में, means Odisha के जो सिलाबस है, उसका हिसाब से, बड़ जब बात करेंगे हम BSC या fit entrances के लिए, तो हाँ, classification को बहुत बार पुछा आता है, तो देखते हैं, classification क्या है, तो classification में सबसे पहले आता है, line strong का chalk, आप chalk क्या ह Chalk time से आपको hint आ गया होगा, day to day life में जो हम chalk यूज करते हैं, या फिर teachers यूज करते हैं, blackboard में, या फिर ancient time में यूज होता था, मतलब कुछ year पहले अभी, में भी marker से समझाते होंगे, या फिर आज कल तो online classes चल रहे हैं, तो बहुत हद तक chalk का यूज कम गया है, बट, chalk भी क्या है न, chalk जो है, blackboard में जिससे लिखा जाता है, उसे हम यहाँ पर बोल रहे है, chalk ठीक, आप chalk किया है, देखते हैं, classic, मतलब, limestone का किस type, यह type है, किस type में यह रहता है, क्या रहता है, इसका character देखते है, present form of limestone, ठीक है, limestone सबसे ज़्यादा जो देखने को मिलता है, chalk के र अरदी रहेगा, और इसका grain जो रहेगा, fine grain रहेगा, ठीक, और common जो इसका color रहेगा, white रहेगा, आप सब ने देखा होगा chalk, जो कि यूज करते हैं, teacher या फिर पहले यूज भी करते थे हैं, अभी भी करते होंगे most of the college में, तो colleges, schools में अभी भी यूज करते हैं, तो वही है बहुत, मतलब बहुत से बच्चे chalk को खा भी जाते हैं, due to its ardy smell, ठीक है, उसका smell जो रहता है, ardy को बज़ा से, chalk को बहुत से बच्चे खाने भी लगते हैं, ठीक है, जिसे आर्थ का surface यहाँ पर अगर rain गिरता है, तो अगर मतलब slight rain होगा, तो जिस तरह एक ardy smell आता है, उस लाइम स्टोन है, अब सेली लाइम स्टोन की अब युँ जया टर्माराःच सेल, सेल मिंग्स कहीं नहीं कहीं हम बात कर रहे हैं, जो हम paleontology में बहुत सारे दखते हैं फाइलम, उसके अंदर जो रहते हैं, जिसे हमारे पास है, बाइबाल दिया या फिर दो यह सेब्सेल से बनता है करहां चल को कॉल्ट कॉल्चिलिंद उसको ऐसेद लाम्स्ट को आ सूतके हुद मतल्ट के परीज़ब टृक ही से लामस्टोर में आपको घर्ट मी आपको देखने हो कम el आपके और अपिसेली लाइमस्टों को ये सोफा जैली लाइमस्टॉन वह सब्सक्राइब वह सेल्सकाइब कंडिस बहुत बॉल युनिवर्सिटी के इंट्रांसेंस में, आप अगर देखते हो सागर युनिवर्सिटी का question paper, previous कुछ यह रहे हैं, तो आपको यह question दो या तीन, दो से तीन बार में आपको repeat देखना को मिलेगा, कि वो सिर्फ यही पुछते हैं, कि कोकीना क्या है, ठीक है, मतलब वो दे मतलब which of the following is a type of limestone, उसमें आपको तीन चार नेम दे देंगे, उसमें कोकीना भी रहेगा, ठीक है, और बाकी जो नेम रहेंगे, वो obviously limestone से बिलोग नहीं करते रहेंगे, तो इस step में भी question आ रहा है, but वो depth में नहीं पूछेंगे कि कि इस condition में हम उसे कोकीना बोलेंगे, से limestone से कोकीना का convert हो रहा है, वो सब वो नहीं पूछेंगे, सिर्फ वो इतना पूछेंगे कि which of the following is a type of limestone, और यह question बहुत बार पूछा भी गया है, जैसे मैं बोल रहा हूँ, okay, आपको थोड़ा यह ध्यान देना है, और इसका definition अगरा नहीं भी याद रहा तो भी चलेगा, बट यह term आपको याद रहना जरूरी है, इसी तरह अब देखते हैं, नेश्योस का type है, argillacis limestone, अब जैसे ही time आगया, argillacis term आगया, तो यह term से क्या पता चलता कहीं नहीं कहीं है, fine grain रहेगा, हमार पस तीन type के रहते हैं, argillacis, argillacis, rudacis, argillacis जो रहता है, पुरा fine grain रह रहता, argillacis थोड़ा सा पोर्स दिखाएगा, argillacis ज्यादा कोर्स रहेगा, तो यह जो रोक रहेगा, obviously fine grain रहेगा, content clay and carbonate in equal proportion, जब भी कोई limestone में equal proportion में clay और carbonate देखना को मिल जागा, तब भी हम उसे बोलते हैं, argillacis limestone, और इसका origin रहेगा, allokothonus, okay, अब allokothonus क्या है, हाँ, इसे भी term आते हैं हमें, sedimentary में, देखते हैं यह term क्या है, जब आप petit zone के द्वारा, जो limestone का classification क्लासिफिकेशन क्या गया है, वह जब आप पढ़ते हो, या फिर petit zone ने जब limestone का classification क्लासिफिकेशन क्या था, वह अगर आप book में पढ़ते हो, तो आपको हाँ पर term एक दे बढ़ता हूँ, suppose यह एक basin है, यह और एक basin है, ठीक है, यह एक अलग basin है, यह एक अलग basin है, यह एक अलग basin है, यहाँ पर दो, मतलब elevated portion है, मतलब बहुत दूर से कहीं न कहीं, यह समझ लीजे, यहाँ से e-road होके, metal होके, मतलब e-road होके, बहुत सारे material आ रहे हैं, फिर milestone बन रहे है, उसी को कहीं न कहीं term दिया जाता है, ओलो को थोनस है, इसका origin जाता है, इसको ऑड़ बहुत यह निसली बहुत से ने जो classification किया है वहाँ पर आपको यह term कहीं ने कहीं different देखना को मिलेगा तो यहाँ पर यह alokothonus के जगा fog ने यूज किया alokemical और orthokemical ठीक है यहाँ इसको यूज किया alokothonus के जगा alokemical और orthokothonus जिसको पेटी जो ने यूज किया आपको इसके बारे में सब कुछ मिलेगा बट इन सोट यह हम alokothonus की से बोल दहां जो कि बहुत दूर रिजियन से आके एक बेसिन में deposit हो रहा है उससी condition को हम बोल रहा है alokothonus ठीक है और यह term पहली बार पेटी जोन के दौरा इंटर्डूश किया गया था जब वह लाइमस् आपको देखने को नहीं मिलेगा और इसका जो यूज है इसको बहुत ज्यादा यूज क्या आता है लिथोग्राफी में ठीक है अब लिथोग्राफी क्या है देखेंगे भी हम और इसका जो टेक्ट्टर रहता है मतलब 2.50 से उसका जो 1 by 2.50 mm रहेगा ठीक है तो जब उसका टेक्ट्टर मतलब उसका जो टेक्ट्टर का जो ग्रेन का जो टेक्ट्टर रहता है जब इतना कम साइज रहता है वो छोटा साइज रहता है तो उसी को ही टर्म दिया गया बहुत सारे जेलोजिट के द्वारा ल लिफोग्राफिक टेक्स्टार ओके जितोग्राफिक टेक्स्टर इजी नोफिंग बट तहाईट साइज और वी नोद जाता है लिफृफिक प्रिंटिंग hats के कुंछ यूज़र इसको नेमिंग भी दिया गया लिछ घ्राफिक लाइविस्टोनन ही विड्राफिक फíst जहां पर भी मतलब प्रिंटिंग होता है स्टीकर वगेरा ठीक है या फिर बुक्स में जो प्रिंटिंग होते हैं कलर्फुल डाइग्राम्स उसी को हम बोल रहे हैं लिथो प्रिंटिंग अब जो next type है लाइबस्टोन का वो है कंकर अब कंकर क्या है यह जो term है अब बचली है Indian term है ठीक है तो इसमें confuse होने का नहीं है कंकर कंकर जो simply हम rocks को बोलते हैं हिंदी में जिसको हम कंकर बोलते हैं तो उसी के वज़ासे इसका naming आया कंकर मिन्स यहां पर जो size रहेंगे और छोड़े छोड़े इस type में उसका size रहेगा ठीक है जार्शा इसको term बोला जा रहा है कंकर अब यह term जो हिंदी term है कंकर ठीक है इसलिए इसका term भी दियागे है उसका size का हिसाब से और इसका जो origin रहेगा अब जो non-marine रहेगा ठीक है कंकर जो रोक है टाइप है उसका origin रहेगा non-marine मिन्स यह मेरा इन रीजन में कभी भी form नहीं होगा और यह form के शवर है form by the evaporation of sub-soil water rich in calcium carbonate जब भी कोई water मिन्स जब भी कोई soil है ठीक है यह soil है इसका composition CA यह CO3 है ठीक है अब इसमें कहीं न कहीं मतलब यह तो surface पर यहाँ पर बात किया जा रहा है sub-surface में sub-surface में जब water content रहता है पर जब water evaporate हो जाएगा तो यहाँ पर जो भी बचेगा उसे ही हम बोल रहे है कंकर limestone के मिन्स जब भी कोई soil में CSCA3 का content ज़्यादा रहेगा उसका दूश मतलब limestone में water जो रहेगा sub-surface region में रहेगा वो जब इभपरट हो जाएगा उसी को हम टम दे रहे हैं कंकर limestone अब next type दिते है next जो type है calcic center मैं फिर से बोल गाँ जो 12 के student अगर यह वीडियो देखे रहे हैं आपको types याद रहने की ज़रूत नहीं बट जो 12 के ऊपर means BSC या फिर MSC एंट्रांसर के लिए प्रिप्यार कर रहे हैं तो उनके लिए यह बहुत important है तो next जो type है calcic center अब calcic center क्या देखते है formed by the precipitation of carbonate rich spring water ठीक है carbonate rich जो भी spring water रहते है उसके वज़ा से यह बनता है अब यह है क्या बहुत देखते हैं जिससे springs रहते हैं हमारे पस जिसमें water रहते हैं drop होगे ठीक है तो obviously water कहा से आएंगे मतलब river वगेरा से जब water आएंगे या फिर stream वगेरा से तो obviously बहुत region देख आएंगे तो बहुत रोक को वहाँ पर रोक के साथ भी collide करके या फिर रोक को weathering erosion करते हुए आएंगे तो जब वह रोक को weathering या फिर erosion कर रहे हैं तो रोक में जो भी mineral है mineral में जो भी anion cation मतलब carbon rich रहेंगे ठीक है तो वहाँ के spring में कहीं न कहीं deposit हो जाते है यह एक water trap होके रहता है spring में तो वहाँ पर आके वह रहे गए ठीक है अब जब time के साथ वह water evaporate हो जाएगा precipitate हो जाएगा तो वहाँ पर क्या रह जाएगा जो material water के साथ हाया था dissolved होके वह रह जाएगा और इस ही type में जो depositors है उसी को हम बोलते है calcium center ठीक है deposits are also known as इसको भी बोला है तो आप जब formation का बात आता है तो यहाँ पर बहुत सारे controversies चलते है ठीक है author to author तो इसके बीच में हम नहीं जाना simply हम इसका formation देख लेते हैं then you just देखेंगे ठीक है formation का जब बात करते है limestone have two different origin of या फिर environment of formation ठीक है blackjack libsstone का दो इन्वर्मेंट है formation का देख लेते हूँ क्या क्या है इन सीमपल एक वटन देर देता है बायो thermal limestone और एक को बला डेता है पेलाजिक लाइम चन आप बायो थर्मल लाइम चन किया है इसका हम देखने दिपोजित मीन्स जो और्गानिज्म डेड़ हो जाते हैं जो जो डेड़ होने के बाद उनका जो भूड़ पोड़ी रहता या फिर उसे शेल बोलते हैं उसके बज़ासे जो भी सीट लाइक में डिपोजित हो रहा है मतलब डिचर्व हो का यह लाइमस्टोन उसे हम बोल रहे है जब और्गानिज्म डेड़ हो जाएंगे तो उनके जो सेल रहेंगे वह उसी से बंदा या फिर कहीं न कहीं जो लाइम सेक्रेटिंग रिजियन रहते रहते वहां से बनता है और नेक्स्ट जो इसका फ्रमेशन का टाइप है वह है पेलाजिक लाइमस्टोन पेलाजिक ल अगर लेंगे फोरामिनिफेरा जो की एक माइक्रो फोसील है वो जब डेड़ हो जाएगा तो उसका जो भी बोडी रहेगा उससे लाइम अब्यूशली सिक्रेट होगा क्यूंकि उसका जो बोडी है लाइमस्टोन है मतलब क्याल्सियम कारगोनेट है तो जब यह डेड़ हो उसे हम बोलने पेलाजिक लाइमस्टोन और यह कैसे बनेगा फ्लोटिंग कंडिशन में जो भी और गानीजिव रहते हो डेड़ होने के बाद यह बनेगा अब देखते हैं इसका कुछ ही यूज है जो कि इंपोर्टेंटर लाइमस्टोन उसका यूज के लिए ही बहुत फै अर्जिला सेस लाइमस्टोन उसको भी यूज कहा जाता है सिमेंट इंडस्ट्री में ठीक आप देखते हैं लाइमस्टोन का यूज आज फ्लक्स इन मेटालोजिकल इंडस्ट्री ठीक है लाइमस्टोन जो है मेटालोजिकल इंडस्ट्री में फ्लक्स के रूप में यूज भी कोई और को या फिर मिनरल को मेल्ड करते हैं नेटिब मिनरल लिकालने के लिए तो उसका जो भी और या फिर मिनरल रहता है उसका जो melting point रहता हाई रहता है ठीक है तो वो melting point को decrease करने के लिए limestone को flux कर रूप में use करते हैं उसको use करने से क्या होता है न जो भी वो मतलब coal से या फिर gas से उसको hit कर रहे है तो hit कम amount में लगे हैं अगर किसी भी rock या फिर mineral का किसी भी mineral का melting point है ये है ठीक है तो जब हम add कर देंगे limestone ठीक है limestone को add कर देंगे अज़े flux तो यहां पर क्या होगा यह decrease हो जाएगा ठीक है यह जो रहेगा decrease होगा तो obviously industry वाले को फाइदा है फाइदा कहीं से है क्यूंकि जितना amount का उन्हें coal या फिर gas लग रहा था इसका original जो melting point में आने के लिए तो उससे पहले वह आ जाएंगे तो obviously उनका coal बचेगा that's why इसे यूज गया जाता है और उसको यूज भी क्या जाता है पूटी के द्वारा मतलब पूटी जो color मालते है मतलब buildings में limestone से grit, obviously पूटी भी बनता है ठिक है और paint industry में limestone को भी कह जाता है white cement भी बनता है lub या फिर paint industry में भी यूज जाता है white cement के रूप में भी यूज जाता है